हेलो फ्रेंड्स, इस टॉपिक में हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट के बहुत ही बड़े आदेश के बारे में, अर्नेश बनाम स्टेट ऑफ बिहार। साथियों, इसमें जो है गिरफ्तारी को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ही बड़ा आदेश दिया है। आपको गिरफ्तारी से रिलीफ मिल जाएगी यदि मान लीजिए कभी भी FIR होती है तो ये जजमेंट आपके लिए बहुत ज़रूरी है। देखिए साथियों, ये जजमेंट तो दिया दिया गया है, ये दिया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने, ठीक है, किसने? अर्नेश कुमार बनाम द स्टेट ऑफ बिहार में। इसमें एक एसएचओ को तेरह चौदह दिन की रिमांड पुलिस जेल के लिए भी भेज दिया गया था। क्या ये मामला वो आप जान लीजिए। साथियों, सबसे पहले मैं एक चीज़ आपको बता दूं, देखिए अपराध दो कैटेगरी के होते हैं। एक होते हैं असंज्ञेय अपराध, जिनमें तीन वर्ष से कम की सजा होती है, असंज्ञेय अपराध। कोई भी आप पे FIR होती है जिसमें तीन वर्ष से कम की सजा है तो वो कहलाते हैं असंज्ञेय अपराध, और उसमें आपकी गिरफ्तारी पुलिस बिना वारंट के कर ही नहीं सकती, गिरफ्तार करने का अधिकार है ही नहीं, पहली चीज़। एक होते हैं साथियों तीन वर्ष से ऊपर वाले सारे संज्ञेय अपराध। अब संज्ञेय अपराध यानी कि गंभीर अपराध। अब ऐसे गंभीर अपराध जिनमें सात वर्ष से कम की सजा है, ठीक है, आपने कोई ऐसा क्राइम कर दिया जिसमें सात वर्ष से कम की सजा है, तो ऐसे में ही पुलिस आपको बिना CRPC 41 ए के गिरफ्तार नहीं कर सकती। यही सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने Arnesh Arnesh Kumar state of Bihar में कहा गया है। क्या कहा वो आप जान लीजिए। एक चीज़ और, यदि आप लीजिए आप कोई कानूनी सलाह लेना चाहते हैं ले सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया है। साथियों देखिए, मैं पहले सामान्य भाषा में समझा दूं, फिर मैं आपको CRPC 41 ए अगर आप पे FIR हुई है, FIR में तीन वर्ष से कम की कारावास है, फिर तो पुलिस बिना वारंट के गिरफ्तार आपको कर ही नहीं सकती, पहली चीज। अगर आपने कोई ऐसा अपराध कर दिया है सात वर्ष से कम का कारावास है, सात वर्ष से कम की सजा है, ठीक है, चाहे साढ़े छः, छः, पाँच, तो उसमें भी पुलिस आपको बिना CRPC 41 ए का नोटिस भेजे गिरफ्तार नहीं कर सकती, डायरेक्ट गिरफ्तार नहीं कर सकती है, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा। अब आप कहोगे तो बहुत अच्छी बात, बिल्कुल अच्छी बात है, लेकिन कुछ कंडीशन में गिरफ्तार कर सकती है साथियों, ठीक है। कब, वो मैं सामान्य तरीके से आपको बता दूं। मान लीजिए आपने कोई ऐसा अपराध किया जिसमें पाँच वर्ष का कारावास, इसमें पुलिस बिना CRPC 41 ए के नोटिस के तो गिरफ्तार तो करेगी तो नहीं, क्योंकि आदेश दिया है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि अगर पुलिस को ये लगता है कि ये व्यक्ति, ये बंदा जो है जिसने अपराध किया है, ये अभी साक्ष्य मिटाएगा, ठीक है, क्या मिटाएगा? साक्ष्य, ठीक है। दूसरा, गवाहों को भड़काएगा या गवाहों का अपहरण कर सकता है। तीसरा, अगर मान लीजिए ये बंदा जो है ये देश छोड़ के भाग जाएगा, ठीक है। चौथा, कि अगर ये जो बंदा है जो इसने अपराध किया है, ये जब कोर्ट बुलाएगा तो आएगा नहीं, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में ही गिरफ्तारी कर सकती है। बाकी सात वर्ष के कम का कारावास, कम का कारावास है और ऐसे में FIR हो गई है तो पुलिस को डायरेक्ट गिरफ्तारी नहीं करनी चाहिए। पहले CRPC 41 ए का नोटिस जारी करना चाहिए, बुलाना चाहिए, ठीक है, पूछताछ करनी चाहिए, उसके बाद ही गिरफ्तार करना चाहिए साथियों। और कोई भी लीगल एडवाइस हो ले सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको।